महिलाओं की पहचान और अमीरों की शाल दोनों को ही खड़ा करने का काम गोल्ड बखूबी करता है और यही वजह है कि दुनिया भर के लोग इसे खरीदना पसंद करता है। दुनिया में दुबई की पहचान बने इस गोल्ड ने अपने देश को एक नए मुकाम तक पहुंचाया है और कोई यहाँ से घोड़े खरीदने के सपने देखता है, इसलिए दुबई को सिटी ऑफ गोल्ड भी कहा जाता है। पर क्या आप जानते हैं कि दुबई से गोल्ड आप कैसे अपने घर तक लेकर आ सकते हैं, वह भी एकदम सेफ और सिक्योर। अगर आप यह नहीं जानते तो आज का वीडियो आपके लिए बेहद खास होने वाला है, इसलिए हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। आज के समय में लोग गोल्ड केवल पहनते ही नहीं बल्कि इसमें नष्ट करने का काम भी करता है। यहाँ तक कि हर देश अपने पास गोल्ड का भंडार रखता है और इससे ज्यादा से ज्यादा खरीदने की कोशिश भी करता है। बहुत अगर गोल्ड खरीदने किया है तो दुबई का नाम आना तो छोटी सी बात है। अब हमें यह तो पता है कि गोल्ड खरीदना कहाँ से है, पर खरीद के घर ले जाना बड़ी बात है, क्योंकि इसके लिए एक नहीं बल्कि कई नियम है। अपने आप को यहाँ से गोल्डन गाने से पहले जान लेना बेहद जरूरी है, नहीं तो आप मुसीबत में भी आ सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आपको यह बताते हैं कि आप दुबई से अपने यहाँ कितना गोल्ड ला सकते हैं। हाउ मच स्कूल के निहरी from Dubai to India through कम दाम और बेहतर क्वालिटी ही दुबई के गोल्ड की सबसे बड़ी खासियत है और इस वजह से दुनिया भर के लोग यहाँ गोल्ड खरीदने के लिए आता है। यही नहीं, यह गोल्ड खरीदने के लिए आपको कोई भी टैक्स देने की जरूरत नहीं है, यानी आपको गोल्ड की खरीद पर किसी भी तरह का कोई वैट और सेल्स टैक्स नहीं देना होगा। पर इसका मतलब यह नहीं कि आप जितना मन करें उतना गोल्ड घर ले आया, इसके लिए भी एक लिमिट सेट की गई है। बाकी अगर आप इस सेट की गई लिमिट से ज़्यादा गोल्ड जाना चाहेंगे तो उसके लिए टैक्स लगेगा और उसके लिए लिमिट भी अलग सेट की गई है। तो पहले हम बिना टैक्स पर यह गोल्ड के सेट लिमिट की बात करते हैं। देखा जाए तो 1 अप्रैल 2016 में Central Board of Indirect Taxes and Customs के जरिए जारी की गई गाइडलाइंस में यह साफ तौर पर बताया गया था कि को भारतीय जो दुबई से लगभग एक साल के बाद भारत वापस आ रहा है, वह अपने सामान में सोने की कोई भी ज्वेलरी आराम से ला सकता है और यह मेल और फीमेल दोनों के लिए अलग अलग निर्धारित की गई है। जहां एक आदमी बिना टैक्स दिए अपने साथ एक बार में दुबई से भारत केवल 20 ग्राम गोल्ड ही ला सकता है, जिसकी कीमत पचास हजार रुपए से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। वहीं सोने के शौकीन महिलाओं को कुछ रियायत दी गई है, जिस वजह से वह एक बार में मर्दों की तुलना में दोगुना यानी 40 ग्राम तक का सोना भारत ला सकती है, जिसका दाम एक लाख रुपए से ज्यादा नहीं होना चाहिए। इसके साथ ही गोल्ड ज्वेलरी पर ड्यूटी फ्री अलार्म्स उन लोगों के लिए भी लागू होता है जो कम से कम एक साल तक अखरोट में रहकर आए होता है। पर आपको इस बात का खास ख्याल रखना होता है कि ड्यूटी फ्री गोल्ड केवल ज्वेलरी पर ही लागू होता है। इसके अलावा अगर आप गोल्ड को किसी भी दूसरी फॉर्म में भारत लेकर आना चाहे, जैसे बाहर स्कार्स, तो उसके लिए आपको कस्टम्स ड्यूटी फ्री देना जरूरी हो जाती है। लिमिट और केयरिंग अतुल अगर दुबई से भारत आने वाला कोई भी पैसेंजर टैक्स रीसेट लिमिट से ज्यादा गोल्ड आना चाहता है तो उसके लिए उसे कस्टम ड्यूटी फीस देनी होगी, जिसमें यूं ही एम्बेसी के अकॉर्डिंग यह लिमिट मैक्सिमम 10 किलो है। हालांकि लोगों के बीच एक अहम सवाल यह है कि वह दुबई से भारत में ज्वेलरी के अलावा अदव।
फॉर्म में कितना सोना ला सकते हैं? तो इसका जवाब है कि कोई भी भारतीय जो दुबई में छह महीने से ज़्यादा टाइम पीरियड से रह रहा है, वह भारत आते समय एक किलो तक के सोने के सिक्के या बाहर ले जा सकता है। हालांकि यह सेट लिमिट से ज़्यादा का घोल है तो इसके लिए उन्हें टैक्स देना होगा। अब आपके मन में यह सवाल भी आया होगा कि टैक्स आखिर कितना और किन कंडीशन पर देना होता है तो चलिए थोड़ा डीप में जाकर इसके पूरे प्रोसेस को समझते हैं। कस्टम ड्यूटी रेट्स। अगर आप दुबई से भारत कोई गोल्ड बार चला रहे हैं तो उसके लिए आपको हर दस ग्राम पर तीन सौ रुपये तक देने होता है, जिसके साथ तीन प्रतिशत एजुकेशन सेस ही जोड़ा जाता है, जो कि एक तरह का टैक्सी होता है, हैं, और जिसमें आप टैक्स पे करके भी तीन बार में गोल्ड बार केवल एक किलो हिला सकते हो। तो अगर आप गोल्ड बार इसके अलावा कोई और सोने की चीज ला रहे हैं, जैसे कॉइन्स, ज्वेलरी जो कि टैक्स रीसेट लिमिट से बाहर है, तो उसके लिए आपको हर दस ग्राम पर साढ़े सात सौ रुपये देने होंगे और उस पर तीन प्रतिशत एजुकेशन सेस नहीं लगेगा। वहीं अगर आप दुबई में छह महीने तक बिना रहे वहां से टैक्स फ्री सेट लिमिट के अकॉर्डिंग ही गोल्ड लाना चाहेंगे तो आपको उसके लिए अलग से छत्तीस दशमलव शून्य फाइव परसेंट तक की कस्टम ड्यूटी देनी होगी। अब इतने सस्ते गोल्ड को लोग ज़्यादा से ज़्यादा घर ले जाने की फिराक में रहते हैं, इसलिए कई लोग जिनका दुबई जाने का मेन पर्पस ही गोल्ड खरीदना होता है, वह अधिकतर टैक्स रीसेटलमेंट से ज़्यादा गोल्ड ही भारत लेकर आते हैं, जिसके लिए कुछ ज़रूरी कंडीशन है जो आपको जान लेनी चाहिए। पहली सबसे पहले अगर आपका टैक्स की सेट लिमिट से ज़्यादा गोल्ड ले जाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको custom duty changes convertible foreign currency में ही देनी होगी। दूसरा, एयरपोर्ट पर आप खिंचा रहे गोल्ड से जुड़ी सभी डॉक्यूमेंट्स और परचेस के रूप दिखाने होंगे। तीसरा, अगर आप किसी भी वजह से गोल्ड से जुड़े डॉक्यूमेंट दिखाने में नाकाम रह जाते हैं तो उसके लिए आपको भारी नुकसान झेलना पड़ेगा, जैसे कि आपको गिरफ्तार किया जा सकता है और आपका सामान भी जब्त कर लिया जाएगा। चौथा, बहुत अगर गोल्ड बार की करें तो वह छह महीने में केवल एक बार ही एक किलो से ज़्यादा लेकर जा सकते हैं। पांचवा, इसके साथ ही पूछे जाने पर आपको यह भी बताना होगा कि आप गोल्ड भारत किस मकसद से लेकर जा रहा है। अब आपको यह बात भी बता ही देते हैं कि आप जो गोल्ड भारत लाएंगे उस पर लगने वाली कस्टम्स ड्यूटी किस तरह और किन बेसिस पर कैलकुलेट होती है। दरअसल कस्टम ड्यूटी को भी दो तरह से कैलकुलेट किया जाता है, जिसमें पहले आती है स्पेसिफिक ड्यूटी रेट, जिसमें गोल्ड पर लगने वाला रेट उस गोल्ड की क्वांटिटी और वेट पर डिपेंड करता है। वहीं हट मालूम ड्यूटी रेट में केवल गोल्ड की वैल्यू पर ही रेट डिसाइड किया जाता है। यह दोनों ही केवल टैक्स की लिमिट से ज़्यादा ऑफिस जाने पर सेट होती है। अब चाहे वह किसी भी फॉर्म में क्यों न हो। तो यह था दुबई से गुड लाने का पूरा प्रोसेस। पर कई लोग इसे कम समय में बिना कोई टैक्स दिए घर लाकर पैसा कमाने की फिराक में रहता है, जिसके लिए वह गोल्ड स्मगलिंग करते हैं, जिस कारण दुबई से खोले जाने पर काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी चेक है। मगर उससे आपको क्या, अपने तो आपको दुबई से सोना लाने के लिए गर्ल प्रोसेस के बारे में बता दिया है, जिससे अब आप इसे अपने घर तक आराम से ले जा सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जाने से पहले आप इस वीडियो को लाइक, comment और शेयर करना ना भूलें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब।
नहीं किया है तो जल्दी कर लें ताकि हमारी सारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सके थे।